बिनिपटी प्रखंड के करहारा पंचायत के सहरोल गाउं में शुरू हुई पांच दिवस्य महावीरी जंडोसव को लेकर मंगलबार को 551 कुमारी कर्ण्याओं के द्वारा भव्वे कलस्योभा यात्रान निकाली गए कलस्योभा यात्रा जंडोसव अस्तल से निकलकर मधवापुर प्रखंड शीमा के तिर्मुहान इसी धोस नदी के उतरवाहिनी तर से पवित्र जल भर कर तिर्मुहान समडा इसलामिया टोल सहरोल डिह टोल महाराजी टोल सहित अन्ने टोलोवा गाउं का परिभरमन करते हुए पुना जंडोसव अस्तल पहुची जहां मौजूद पंडितों ने बैद मंत्रो चारन के साथ कलस को निष्ठापूरबक अस्तापित कराया जंडोसव का विध्वत उदगातन सिक्षक राव प्रभोती यात्र लिकी 111 फीट उचा महाविरी जंडा विसेस आकरसंग का बना हुआ है वहीं जंडोसव समीति के अधक्ष शंकर यादव, सचीब सूरज कुमार यादव और कोसाधक्ष बीमल कुमार यादव ने बताया कि गाउं में सांती प्रेम फुसाली और आपसी भाईचारा बढ़ाने की कामना से 20-27 मार्च तक समस्त ग्राम बासी के सहयोग से जंडोसव का धूमधाम और हरसो लास पूरवक आयोजन सुरू किया गया है आयोजन के पहले दिन रातरी में युबाओ दोरा समाजी की बुरायों पर आधारित इंसानियत नामक नाटक का मंचन किया गया जंडोसव के दौरान जहनी लोक नित्य पतियोकता का आयोजन हो के चिकी सक्सा जंडोसव के विसेस सहयोग करता डॉक्र यूगल की सोर्यादब के द्वारा निसुल की चिकी सा सहर दवा बित्रन शीविर का भी आयोजन किया जाएगा साथी समीती के द्वारा ठारा वा भंडारे की भी विवस्था की गई है बतादे की 18 मार्च तक 11 दिवस्य नवाह संकिर्थन यक्का आयोजन किया गया सुंबार को विवाह संकिर्थन का आयोजन होगा और 21 से 23 मार्च तक अलहार उदल नित्य समेत विविन प्रकार के सांस्कृति कारिक्रम भी आयोजन किया जाएगा 23 मार्च की संध्या में लंका दहन कारिक्रम का भी आयोजन किया जाएगा प्रधान कलस के लिए बुली लगाए गई जिसने 17,511 रुपे लगा कर गाव के संजय यादव के पुत्री कंचन कुमारी ने प्रधान कलस प्राप्त की जिसे कमिटी के विशेस कुमार के द्वारा संभानित की जाएगा मौके पर समिती के सदस्य बिनूट कुमार यादव, राम परकास यादव, चंदेशुर यादव वह, निलामर कुमार सहित अन्ने लोग भी कारिक्रम को सफल बनाने के लिए प्रतिबध दिखे तक आया हुजने और क्या कारिक्रम है वह बताईए तो शुरुवात हुआ नवाह जो दिनांक 8-3-2024 से 18-3-2024 तक नवाह का आयोजन किया गया जो की आज क्या कुछ कारिक्रम था आज का विवा किर्टन है रात में और कलस्वा यात्रा में कितने कुमारी कन्या है जो भाग लिए और कहां से चल करके और कहां जो जल भूजी का काम है कहां होगा जहन्डा अस्थल से तिर्मुहान घात है कचरी मौर के पास उत्री नदी से जल भरा जाएगा और परकरमा किन किन गाउं को करना है और फिर यहां पहुंचेगी क्या कुछ इस दौरान कारिक्रम है और लोगों से क्या कहेंगे आप अच्छा यहां जो आयोजन होता है तो इस मेले में आसपास के कितने गाउं के लोग पहुंचते हैं कितनी अमुमन भीर रहती होगी लगभग जो भी दोकंदार है उनका भी व्यवसाई अच्छा खासा हो जाता है यह किस जगह पर यह जंडा मिला है इस चोहरोल गाउं के बीच में है आपका नाम क्या हुआ राम प्रकास जागव और आपका नाम सुरज जागव जंडा महसब करने का उदेश क्या है आप लोग का लोग का लोग के लिए भाइचारा के लिए इस सब जो है ताकि गाउं में सुक्सांति सम्रद्धी की कामना हो इस तरह की बाते भी चल लही थी कि यहां कोई नाटक का जनकारी जो है बताइए बसर दर जबसे я मेला लगाया घारा है तब से हर साल हो रहा है कितने साल से छार सालसे लग रहा है लगातार ठिक क्या कौन सी नाटक है और आधारित क्या है इस जेंगरव है इंसानियत पराइचिन से संबंदित है जो अपना योगदान करते हैं और एक संदेश जो है वो समाज में जाएगा क्या नाम हुआ आपका नाम क्या हुआ सब साल कर नाम की सब बेवस्था है जूला याल चीए सब खेलता मासा सब रखने ची नाच प्रग्राम है वाद देखे ची भक्ति हमसे करे लिया एक आला दिन नवाह कर लिया इनका महाबीर ची के नाम पर विवाकिरतन भी है की नाम है आके अपने अध्यक्षी है आप हमारे मदुबने न्यूस को फेज़ूक पे देख रहे हैं तो पेच को लाइक करें यूटूब से देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूले